जय हिंद साथियों, उम्मीद है आप सभी एकदम बेहतरीन हैं। तो porifera के बाद चलिए आज हम समझते हैं सीलेण्ट्रेटा। देखिए आज पढ़ेंगे सीलेण्ट्रेटा के सामान्य लक्षण, उसके उदाहरण। तो इसके पहले के वीडियो सब अपलोड हैं, आप लोग देखना चाहें तो जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो सीलेण्ट्रेटा है ये दो शब्दों से बना है। एक है सील जिसका अर्थ है खोखली गुहा, और इंटेरॉन का मतलब होता है इंटेस्टाइन यानी कि आंत। यानी इस सीलेण्ट्रेटा का जो अर्थ है वो क्या हो जाएगा, आंत्र जैसी खोखली गुहा वाले जंतु। अब ये जो सीलेण्ट्रेटा है इसका एक दूसरा नाम भी है जिसे कहते हैं निडेरिया। तो सवाल आ जाता है निडेरिया, जब सीलेण्ट्रेटा नाम था तो निडेरिया की क्या जरूरत पड़ी? तो उसका ये कारण है, ये जो निडेरिया है ना ये नाइड शब्द से बना है। किससे? नाइड शब्द से। और ये नाइड शब्द जो है इसका अर्थ होता है कि इसमें पाई जाती है स्टिंगिंग सेल। कौन सी सेल? स्टिंगिंग सेल, यानी हिंदी में उसे कहते हैं दंश कोशिका। तो इसका एक और नाम हो जाएगा दंश कोशिका धारक जंतु। यानी इस संघ के जंतुओं के शरीर में केवल एक ही गुहा होती है जिसे सिलेंट्रॉन कहते हैं। इसी विशेषता के कारण इसका नाम सीलेण्ट्रेटा रख दिए। अगला देखिए, ये जो ल्यूकार्ट चचा थे यही सीलेण्ट्रेटा नाम दिए थे, ठीक है। तो ये जो सीलेण्ट्रेटा या निडेरिया है इसमें टोटल दस हजार जातियां पाई जाती हैं। कितनी? दस हजार जातियां अभी तक खोज की जा चुकी हैं सीलेण्ट्रेटा की। अब इसके हम आ जाते हैं कुछ लक्षण। तो लक्षण में देखिए होता क्या है, ये बहुकोशिकी होते हैं। क्या होते हैं? बहुकोशिकी। और इसमें ऊतक भी पाया जाता है। हाईलाइट कर लीजिए, इसके पहले जो है उनमें ऊतक नहीं पाया जाता था, कोशिकाएं ही पाई जाती थी, लेकिन इसमें ऊतक पाया जा रहा है। लेकिन अभी ऊतक अंग का निर्माण इसमें नहीं किया है, ठीक। देखिए होता क्या है, ये जो सेल होती हैं ये निर्माण करती हैं टिश्यू का। किसका? टिश्यू का। और ये टिश्यू आगे चल के निर्माण करते हैं ऑर्गन का। ठीक, टिश्यू से टिश्यू सिस्टम बनता है, उससे ऑर्गन बन जाते हैं। तो अभी तक टिश्यू बना है, अभी ऑर्गन नहीं बना है। अगला, इसमें अरीय सममिति पाई जाती है। अरीय सममिति कहने का मतलब कि इसको हम चाहे जहां से काटें, यानी इसका एक केंद्र मान लें, उसके बाद चाहे जहां से काटे दो बराबर भागों में बटेगा। और तो ये द्विस्तरीय यानी डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या होता है, इनमें दो परत पाई जाएगी। जो बाहर वाली परत होती है उसे कहते हैं एक्टोडर्म, और अंदर वाली पर-, परत को कहेंगे मीजोडर्म। और दोनों के बीच में जिलेटिन की बनी मीजोग्लिया होती है, दोनों के बीच। जैसे देखिए ये हो गया बाहर का एक्टोडर्म और ये हो गया इंडोडर्म। तो ये जो बीच वाला है ये, इसको क्या कहेंगे, मीजोग्लिया। आगे की तरफ बढ़ते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा या पेन कॉपी ले लीजिए, लिखते हुए चलिएगा।
एक मिनट जरा, चलिए एक कॉल आ रहा है। अगला क्या है, ये सभी जंतु क्या होते हैं, जलीय, और ज़्यादा करके इसमें क्या पाए, देखो जलीय में अधिकांशतः क्या रहते हैं, समुद्री, लेकिन आप लोग कुछ एग्जाम्पल छोड़ लीजिएगा, जैसे हाइड्रा, ये स्वच्छ जल में पाया जाता है। तो एमसीक्यू क्वेश्चन कंपटीशन में पूछ देगा कि ऐसा सिलेंट्रेट का नाम बताइए जो स्वच्छ जल में पाया जाता है, तो नाम क्या बताएंगे, हाइड्रा। अभी आगे इसका चित्र भी दिखाएंगे। अगला है, इसके शरीर में केवल मध्य गुहा होती है जिसे गैस्ट्रोवैस्कुलर गुहा कहते हैं। क्या कहते हैं, गैस्ट्रोवैस्कुलर गुहा। यह पाचन नली के समान कार्य करती है और केवल एक छिद्र मुख द्वारा बाहर खुलती है। ठीक है, आप सीधा सा मतलब समझिए, इसमें एनस नहीं पाया जाएगा, इसमें जो उत्सर्जी पदार्थ रहेंगे तो इसमें जो <laughs> मुख रहेगा वहीं से आहार ग्रहण करेंगे और मल जो उत्सर्जी पदार्थ रहेंगे उसका उत्सर्जन भी मुख से ही करेंगे। ठीक, इसमें एनस नहीं पाया जाता। आगे समझते हैं, इनमें बहुरूपता पाई जाती है। बहुरूपता का क्या मतलब होता है इसको हम समझा देते हैं। देखिए इसमें पॉलीमॉर्फिज्म पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा, पॉलीमॉर्फिज्म। अब ये क्या होता है पॉलीमॉर्फिज्म, तो देखिए पॉलीमॉर्फिज्म इसका मतलब कि इनका शरीर एक से ज़्यादा रूप में पाया जाएगा। तो इनका शरीर दो रूपों में पाया जाता है, एक होता है पॉलिप और दूसरा होता है मेड्यूसा। क्या होता है, मेड्यूसा। ये जो पॉलिप रहता है ये बेलनाकार रहता है। कैसा रहेगा, बेलनाकार। और ये जो मेड्यूसा है ये छतरी नुमा रहती है। कैसी रहती है, छतरी नुमा। तो यही देखिए पॉलीमॉर्फिज्म मतलब शरीर एक से ज़्यादा रूपों में पाया जाएगा, बेलनाकार रहेगा पॉलिप और छतरी नुमा रहेगा मेड्यू, ये मेड्यू, मेड्यूसा। तो आगे देख लेते हैं, यही थे तो यही लिखा गया है। अधिकतर ये पॉलीपॉइड यानी वही पॉलिप रूप में और कम रहते हैं मेड्यूसा रूप में, मतलब इनका शरीर द्विरूपी होता है, डाइमॉर्फिज्म पाया जाता है। क्या पाया जाएगा, डाइमॉर्फिज्म, मतलब दो रूपों में रहेगा। बेलनाकार भाग को पॉलिप कहेंगे, छतरी नुमा या तस्तरी नुमा भाग को मेड्यूसा कहेंगे, वही लिखा हुआ है। आगे की तरफ इसमें क्या है, इसके शरीर के चारों तरफ टेंटिकल्स यानी स्पर्शक पाए जाते हैं। जैसे मान लीजिए ये है इसका शरीर इस तरह से, अगर मान लीजिए ये इसका शरीर हो गया तो इसके चारों तरफ ऐसे टेंटिकल पाए जाएंगे ताकि दूसरे से सुरक्षा कर सके। ये टेंटिकल होती क्या है, इसी में डंक मारने वाली दंश कोशिकाएं रहती हैं टेंटिकल्स में ही। तो ये करती क्या है, शिकार करेंगी, दूसरे को मूर्छित कर देंगी और आधार से चिपकने में ये सहायता प्रदान करती हैं, आत्मरक्षा करवाएंगी। दूसरा कोई इसको खाने आए, लो डंक मार दी, जहर छिड़क दी, तो ये जैसे गांव में टोना मार देते हैं वैसे ये जहर मार देगा।
ठीक, तो आत्मरक्षा कर लेता है इस तरह से। भोजन को पकड़ने में यही सहायक रहता है। तो ये जो दंश कोशिकाएं होती हैं इनसे देखिए लिखा गया है ना, ये है हिपेटोटॉक्सिन या कह लीजिए हिप्नोटॉक्सिन। हाँ, ये क्या लिखा है, हिप्नोटॉक्सिन, ठीक, यही इसी का श्रावण होता है। ये हिप्नोटॉक्सिन एक विष है, जहर है ये समझ लीजिए। इसमें परिवहन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र और श्वसन तंत्र नहीं विकसित रहता, क्योंकि ये सब अंग, इसमें अंग का अभी निर्माण हुआ ही नहीं है। तो इनमें जो श्वसन उत्सर्जन है वो शरीर में विसरण द्वारा होता है। ठीक, तो आप लोग कमेंट करके जब बताइए जरा विसरण क्या होता है, कमेंट करिए, देखें कितने लोग जानते हैं। इनके शरीर का जो आगे वाला भाग रहता है उसे कहते हैं हाइपोस्टोम। क्या कहते हैं? हाइपोस्टोम। अभी चित्र में ये सब दिखा रहे हैं। इसके अलावा बात करें इसके रिप्रोडक्शन की, तो ये लैंगिक अलैंगिक दोनों प्रकार का जनन करते हैं। और एक यहाँ इम्पॉर्टेंट टॉपिक आप जान लीजिए, ये जो शुक्राणु अंडाणु हैं ये बनते तो हैं, इनका जो लार्वा होता है उसे कहते हैं स्टीरोगैस्टुला या उसी को कहते हैं प्लेनुला। इसको आप स्टार लगा लीजिए, क्या? प्लेनुला, ये है इनका लार्वा, इसको स्टार लगा लीजिए, इम्पॉर्टेंट है। ठीक, और बाकी अलैंगिक जनन ये इनका मुकुलन देख लीजिए, जिससे निवह बन जाते हैं, यानी ये अलैंगिक जनन लगभग इनमें मुकुलन द्वारा होता है, इसके द्वारा, मुकुलन द्वारा। अगला है, इनमें पीढ़ी एकांतरण पाई जाती है, यानी जननों का एकांतरण, या उसी को कहते हैं मेटामार्फोसिस, या इसी को कहते हैं पीढ़ी एकांतरण। क्या कहते हैं? पीढ़ी एकांतरण। अच्छा, ये पीढ़ी एकांतरण होता क्या है? इनमें पॉलिप है तो मेड्यूसा बन जाएगा, फिर मेड्यूसा से पॉलिप, फिर मेड्यूसा, पॉलिप, मेड्यूसा, यही क्रम चलता रहता है। तो देखिए यहाँ अलैंगिक भाग क्या है? पॉलिप, और लैंगिक भाग इसका क्या है? मेड्यूसा। आगे इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। देखिए ये जो ओबेलिया है इसे समुद्री समोर के नाम से जानते हैं, और ये जो फाइसेलिया है इसे पुर्तगाली सिपाही के नाम से जानते हैं। ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। और jellyfish, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि jellyfish है, एग्जाम्पल रहेगा। चलिए यहाँ आपसे एक क्वेश्चन पूछ ही लेते हैं। हाँ, jellyfish है, ऑप्शन ए मछली, ऑप्शन बी सरीसृप, ऑप्शन सी सिलेंट्रेट्स। चलिए कमेंट कीजिए, ऑप्शन की कमी है इसीलिए तीन ही ऑप्शन रहेगा। ठीक, तो बाकी ये सब इधर नाम दिए गए हैं और इन्हीं का इधर दूसरा नाम दिया गया है। एक देखिए है ना समुद्री पंखा, क्या है? गार्निया, इसको समुद्री पंखा कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये उसी टाइप का होता है, ठीक है, पंखे की तरह दिखाई देता है। आप बहुत नाम सुने होंगे कोरल, प्रवाल भित्ति। कल वाले पोरीफोरा में कोरल का जिक्र कर दिए हैं क्योंकि वहाँ उसका जिक्र नहीं, यहाँ होगा। तो ये जो कोरल होता है कोरेलियम, इसी को कहते हैं मूंगा या कहते हैं हिंदी में प्रवाल। ठीक, तो चलिए फंजिया है, इसे मशरूम प्रवाल कहते हैं। इनका हम चित्र देख लेते हैं। तो इनका चित्र देखेंगे तो ये देखिए बहुत से उदाहरण है, तो इसमें हो सकता हो आपको ना समझ में आ रहा हो। तो चलिए इसी के बगल में हम देखते हैं का और एग्जाम्पल। ये सब तो सब साथ में देखिए ये दिखाई दे रहा है, इस पे तो चल ही नहीं रहा है, वाइट वाला लें, अभी चल रहा है, वाह। अब देखिए ये तो आपका एच डी वाला था, ये और एच डी वाला लीजिए। ये क्या है? ऑरेलिया, छतरी नुमा दिखाई दे रहा है, ये है ऑरेलिया। ठीक, कि पहले जो दिखाए थे ये देखिए जेली फिश इसी को कहते हैं, एकदम चमकते हुए चलता है, जैसे ही समुद्र उमुद्र में इस तरह से ऐसे चमकते हुए अपना खूब मजा लेगा, इधर उधर टहरेगा। और देख लीजिए ये फाइसेलिया है, इससे ये देखिए बहुत से टेंटिकल्स निकले हुए हैं कि नहीं, यही सब सुरक्षा करेंगे अपनी। ये वही है, देख रहे हैं समुद्र में ये कैसा दिखाई देगा। देखिए यही सब, ये सब सिलेंट्रेट्स के एग्जाम्पल हैं। देख रहे हैं अभी कुछ देर पहले आपको क्या कहा गया, समुद्री पंखा। लीजिए देखिए पंखा की तरह है कि नहीं ये सब। ये देखिए हाइड्रा, ये एकमात्र ऐसा सीलेण्ट्रेटा है जो स्वच्छ जल में रहता है। कहाँ रहता है ये? स्वच्छ पानी में, यानी साफ सुथरा पानी में, खारा पानी में ये जिंदा नहीं रह पाएगा। ये देखिए वही है, इसमें मुकुलन द्वारा जनन होगा, ये अलग होकर दूसरा बना लेगा, और इसमें रीजनरेशन बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ये देखिए यही है क्या, फंजिया, देख रहे हैं। ये सब ऐसा लग रहा है कि पहाड़ वहाड़ है, <laughs> तो यही आगे चल के बना लेगा अपना प्रवाल भित्ति, कोरल दिखाई दे रहा है, यही है कोरल। देख रहे हैं ये समुद्र में इसी तरह से दिखाई देता रहता है। देख लीजिए जरा मस्त से देख लीजिए, देख लिए। <laughs> चलिए अब अगला चेंज कर देते हैं। ये देखिए, तो अब यही आपको लग रहा है कि अरे ये तो गौवा में जो लकड़ियाँ सड़ जाती है उस पर ये जम जाता है, वही वाला है, ये समुद्र वाला है, प्रवाल भित्ति कोरल कहते हैं इसको।
ये सब वही हैं, उसके सब चाचा मौसा फुफ्फा फुफ्फी हैं ये सब, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो टॉपिक ना समझ में आए कमेंट कीजिए, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। तो I hope ये सब आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।